ये तो प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में हार्मोनल बदलाव आने की वजह से आपको अपने शरीर में कई तरह के नए नए बदलाव नए नए लक्षण नजर आ सकते हैं। इन्हीं में से एक बदलाव है तीसरी तिमाही, यानी कि आठवें या नौवें महीने के दौरान आपके पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होना। ऐसा क्यों होता है, किस बात का संकेत हो सकता है? नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो उन महिलाओं के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है जिनकी अभी हाल ही में तीसरी तिमाही लगी है। यानी कि अगर आपका सातवां, आठवां या नौवां महीना चल रहा है और आपको आपके पेट के ऊपरी हिस्से में अचानक से एक अलग तरीके का दर्द महसूस हो रहा है, तो फ्रेंड्स इसके पीछे क्या कारण है, यह किस बात का संकेत है, या इससे गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान हो सकता है या फिर यह नॉर्मल है। इन सारी बातों को अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहें।
और ऐसी
इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, यूं तो प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को अपने शरीर में कई तरह के बदलाव नजर आते हैं, जैसे कि तीसरी तिमाही के दौरान जब आपका गर्भाशय बढ़ जाता है, आपके बच्चे का साइज बढ़ जाता है, तो इससे क्या है, आपके पेट के मांसपेशियों में खिंचाव आता है, स्किन में खिंचाव आता है, जिससे आपको पेट, पेट के निचले हिस्से, कमर, पैर, जांघ, लिगामेंट्स, इन सब में दर्द की समस्या हो सकती है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर ये दर्द आपको कुछ देर के लिए होता है फिर बंद हो जाता है, कुछ घरेलू तरीकों को अपनाने के बाद आपको इनसे छुटकारा मिल जाता है, तब तक तो ठीक है। लेकिन अगर पेट और कमर में होने वाला जो दर्द है वो आपको लगातार बना हुआ है, तो फ्रेंड्स इसका सीधा असर आपके घर में पल रहे बच्चे पर भी होने लग जाता है।
इसी
इसी तरह से कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के 8वें महीने के दौरान जब उनका बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है, यानी कि जब उनका बच्चे का जो सर है वो नीचे की तरफ आ जाता है, पेट नीचे की तरफ झुक जाता है, उस टाइम पर यानी 8वें और 9वें महीने के दौरान पेट के ऊपरी हिस्से यानी ब्रेस्ट के नीचे एक अजीब सा दर्द होना शुरू हो जाता है, जो कई बार तो गैस, एसिडिटी, अपच, कब्ज इसकी वजह से भी हो सकता है, लेकिन कई बार ये गंभीर समस्या का संकेत भी हो सकता है। इसीलिए प्रेगनेंसी के दौरान अगर कोई भी सिम्टम्स आपको ऐसा अजीब लग रहा है जिससे आपको दिक्कत हो रही है, आप ठीक से समझ नहीं पा रही हैं, तो आपको इसके बारे में अपने डॉक्टर से समय रहते कंसल्ट करते रहना चाहिए, जिससे कि आपको आपकी प्रेगनेंसी के बारे में सही जानकारी मिलती रहे और आपके घर में आपका बच्चा हेल्दी है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, इसके बारे में भी आपको पता चलता रहे। क्योंकि फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान कई बार कुछ महिलाओं के पेट के ऊपरी हिस्से में लगातार अगर दर्द बना रहता है, इससे उन्हें बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, तो ये आपके प्रीमेच्योर डिलीवरी का संकेत भी हो सकता है। आपके घर में पल रहे बच्चे के गर्दन में प्लेसेंटा उलझने का कारण भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे कई कारण भी हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको पेट के ऊपरी हिस्से में सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, घबराहट हो सकती है, बेचैनी हो सकती है और दर्द भी महसूस हो सकता है। इसके पीछे इसके अलावा और क्या कारण हो सकती हैं, इनको भी अब हम जान लेते हैं। सबसे पहला कारण है कि प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही के दौरान एक तो आपके बच्चे का साइज बढ़ जाता है, आपका गर्भाशय बढ़ जाता है, पेट जो है नीचे की तरफ झुक जाता है। तो इस टाइम पे क्या होता है कि आपके बच्चे को आपके पेट में बहुत ज्यादा जगह की जरूरत पड़ती है और ऐसे टाइम पर अगर आप बहुत ज्यादा खाना खा लेती हैं तो वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है और इससे आपको गैस, पेट फूलने, पेट में कब्ज, एसिडिटी जैसी समस्या होने लग जाती है और इस वजह से भी आपको पेट में दर्द की समस्या हो सकती है। लेकिन फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्या करना है कि प्रेगनेंसी के 8वें और 9वें महीने के दौरान थोड़ी-थोड़ी मात्रा में दो-दो घंटे के अंतराल पर कुछ ना कुछ खाते रहना है, यानी कि बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं खाना है। अगर आप बहुत ज्यादा मात्रा में खाना खा लेती हैं तो इससे क्या है कि आपके बच्चा मूवमेंट्स करना भी बंद कर सकता है, क्योंकि उसको मूवमेंट्स करने के लिए आपके पेट में जगह नहीं मिलेगी और आपका बच्चा मूवमेंट्स नहीं करेगा। दूसरा कारण है, प्रेगनेंसी के दौरान कुछ गर्भवती महिलाओं को एसिड रिफ्लेक्शन की समस्या होने लग जाती है। वहीं आपके शरीर में आ रहे हार्मोनल बदलाव की वजह से जब आपका खाना ठीक से नहीं पचता है तो आपको सीने में जलन की समस्या भी होने लग जाती है। और गर्भ में जब आपके बच्चे का साइज बढ़ जाता है, गर्भाशय बढ़ जाता है, पेट नीचे की तरफ झुक जाता है, तो इससे क्या है कि ऊपरी हिस्से पर एकदम से दबाव पड़ने लग जाता है, मांसपेशियां खिंचने लग जाती हैं। इस वजह से आपके पेट के ऊपरी हिस्से में आपको दर्द महसूस हो सकता है। तीसरा कारण है, जब तीसरी तिमाही के दौरान आपका बच्चा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, साइज बढ़ जाता है, जब आपकी डिलीवरी की डेट नजदीक होती है तो इस टाइम क्या है आपके पेट की जो स्किन है उस पर खिंचाव आता है। इससे भी क्या है कि आपके पेट के ऊपरी हिस्से में आपको दर्द महसूस हो सकता है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको मैटरनिटी बेल्ट का इस्तेमाल करना है, जिससे कि आपका पेट नीचे की तरफ ना झुके। इससे क्या है, एक तो आपके पेट को सपोर्ट मिलेगी, आपके पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द नहीं होगा। दूसरा, आपके पेट का दबाव अगर आपके पैरों पर आ रहा है तो आपके पैरों में जो सूजन आ रही है, पैरों में दर्द हो रहा है, लिगामेंट्स में दर्द हो रहा है, इससे भी आपको आराम मिल जाएगा। इसीलिए कोशिश करें कि अगर प्रेगनेंसी के 8वें और 9वें महीने के दौरान आपके पेट का साइज अगर बहुत बढ़ गया है तो आपको मैटरनिटी बेल्ट का इस्तेमाल जरूर करना है। चौथा कारण है, प्रेगनेंसी के दौरान गर्भाशय बढ़ने की वजह से जब आपका लीवर कमजोर हो जाता है तो इससे भी आपके पेट में दर्द की समस्या हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये है वो चार कारण जिसकी वजह से प्रेगनेंसी के 8वें और 9वें महीने के दौरान आपको आपके पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द की समस्या हो सकती है। अगर ऐसी समस्या आपके साथ हो रही है तो आप इन घरेलू तरीके से इनसे निजात पा सकते हैं।
ये जो तरीके हैं वो पूरी तरह से नेचुरल हैं, इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप और आपके बच्चे पर इसका किसी भी तरह का कोई भी बुरा असर नहीं होगा।
सबसे पहला
तरीका है प्रेगनेंसी के दौरान आप अपने डॉक्टर की सलाह से सिंपल से एक्सरसाइज जरूर करें, जिससे क्या है कि आपके पेट के जो मांसपेशियां हैं उनमें स्ट्रेचिंग होगी, खिंचाव होगा और आपके दर्द में भी आपको आराम मिल जाएगा।
दूसरा
दूसरा तरीका है प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही के दौरान जब आपका बच्चा काफी बढ़ जाता है तो इस दौरान आपको अपनी डाइट पर बहुत ध्यान देना है। आपको अपने खाने में ऐसी किसी भी चीज का सेवन नहीं करना है जो कि आपके पेट में एसिड बनाती है, जिनसे कि आपको सीने में जलन, कब्ज, एसिडिटी की समस्या होती है। आप कोशिश करें कि आप जितना भी खाना खा रही हैं उससे दुगनी मात्रा में आपको पानी पीते रहना है, जिससे कि आपका खाना ठीक से पचता रहे। तीसरा तरीका है प्रेगनेंसी के दौरान आपके सीने में जलन ना हो, कब्ज ना हो, खाना ठीक से पचे, इसके लिए आप कोशिश करें कि हर दो घंटे में आपको खाना खाना है, लेकिन थोड़ी-थोड़ी मात्रा में खाना है। चौथा तरीका है प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपके पेट के ऊपरी हिस्से में आपको दर्द ज्यादा हो रहा है, कमर में भी दर्द हो रहा है, तो इसके लिए आप कोशिश करें कि हल्के हाथों से अपनी कमर, अपने हिप्स की मालिश करें। इससे क्या है कि आपकी जो स्किन में स्ट्रेचिंग हो रही है उसमें आपको आराम मिल जाएगा और दर्द भी कम हो जाएगा। वैसे तो फ्रेंड्स अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके पेट के ऊपरी हिस्से में जो दर्द हो रहा है वो नॉर्मल है तो आप इन चार तरीकों को अगर अपनाती हैं तो इससे आपको आराम मिल जाएगा। लेकिन अगर ये दर्द इन तरीकों को अपनाने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है ये किसी गंभीर समस्या का संकेत है। या तो आपकी प्रीमेच्योर डिलीवरी होने वाली है, या फिर आपकी प्लेसेंटा में किसी भी तरह की समस्या हो गई है, या फिर आपके गर्भ में आपके बच्चे को किसी तरह का नुकसान हो रहा है जिसकी वजह से आपके पेट के ऊपरी हिस्से में आपको दर्द महसूस हो रहा है। फ्रेंड्स ऐसी समस्या होने पर आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है और मिलना है, जिससे कि समय रहते आपके और आपके होने वाले बच्चे की सुरक्षा की जाए, आपके बच्चे को हेल्दी रखा जाए। I hope ये वीडियो देखने के बाद अगर ऐसी कोई समस्या आपको हो रही है तो आप इन तरीकों को जरूर अपनाएंगे और अगर इनसे आपको आराम नहीं मिलता है तो आप डॉक्टर के पास तुरंत ही जाइए। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको यूजफुल लगता है, हेल्पफुल लगता है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही मुझे कमेंट में जरूर बताएं आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।